बढ़ते CORONA को देखते हुए रेड क्रॉस द्वारा जिले में मास्क वितरण किया गया। इस आयोजन में लोकसभा सांसद गजेंद्र सिंह पटेल भी शामिल हुए और जनता को मास्क वितरण करने के साथ ही समझाइश भी दी। देखिए ये खास रिपोर्ट। जिले में लगातार CORONA संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है, जिसे लेकर प्रशासन लोगों से गाइडलाइन का पालन करने का बार बार आग्रह कर रहा है। तो वहीं सोमवार को रेड क्रॉस द्वारा भी जिले में मास्क वितरित किए गए। मास्क वितरण कार्यक्रम में लोकसभा सांसद गजेंद्र सिंह पटेल भी शामिल हुए। उन्होंने लोगों से शासन की गाइडलाइन का पालन करने की अपील की है। लोकसभा सांसद ने कहा कि रेड क्रॉस द्वारा मास्क का वितरण किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अब लॉकडाउन विकल्प नहीं है, हम सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क व सैनिटाइजर का उपयोग करके ही इससे बच सकते हैं। इसलिए शासन की गाइडलाइन का पालन करें और इस बीमारी से खुद भी बचें और परिजनों को भी बचाएं।
मुझे लगता है कि जिस प्रकार से देश में और दुनिया में CORONA का संक्रमण बढ़ रहा है, उसको लेकर जनमानस को भी जन जागृति का विषय चल रहा है। मैं आपके माध्यम से आभार व्यक्त करता हूं हमारे रेड क्रॉस समिति के सदस्यों का और उनके प्रबंधक सम्माननीय राधेश्याम अग्रवाल जी का कि इस जन जागरण अभियान में जहां पर हमको सोशल डिस्टेंस का पालन करना है, जहां पर हमको बार बार सैनिटाइजिंग करना है और जो CORONA संक्रमण मुंह और नाक के माध्यम से अपने शरीर में प्रवेश करता है उसको ढकने के लिए मास्क का वितरण रेड क्रॉस सोसाइटी कर रही है। और मैं जनता से भी आग्रह करता हूं कि यह संक्रमण पिछले साल की अपेक्षा काफ़ी तेज़ गति से फैलने वाला संक्रमण है और इसलिए अब लॉकडाउन विकल्प नहीं रहा। फिजिकल और हमको शारीरिक दूरी बनाकर बार बार सैनिटाइजिंग कर कर और हमें मास्क का उपयोग कर कर और अति आवश्यक हो तो ही हम घर से बाहर किसी काम के लिए निकलें और काम करके अपने घर पर लौटें।
इसके साथ ही सांसद गजेंद्र सिंह पटेल अस्थायी जेलों का दौरा करने भी पहुंचे, जहां उन्होंने व्यवस्थाओं का जायजा लिया।
जिस प्रकार से देश में CORONA संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है, उसको लेकर देश की सरकार और मध्य प्रदेश की सरकार भी चिंतित है। और मैं एक जनता का प्रतिनिधि होने के नाते जनता का जीवन सुरक्षित रहे इसके लिए शासन, प्रशासन और देश के चौथे स्तंभ आप, ये सब मिलकर प्रयास करेंगे तो हम सफल हो पाएंगे। और मैं आज barwani शहर में बिना मास्क वालों को हिदायत भी दी जा रही है, उनको पकड़कर खुली जेल में भी रखा जा रहा है। और मैंने भी खुली जेल का निरीक्षण भी किया है, व्यवस्था पर्याप्त है उनको रुकने के लिए, उनके पानी की व्यवस्था है। और एक निर्देश और जारी मैंने करे कि भाई उनके मोबाइल नंबर भी लिखें और उनके घर में जो उनका पालक है उनके पालक को फ़ोन करके हिदायत दी जाए कि बालक बिना मास्क का पाया गया है और उसको 4 घंटे 6 घंटे यहाँ पर रखा जाएगा और अगली बार जब भी घर से निकले तो बिना मास्क का न निकले, न खुद निकले न बच्चों को निकलने दें। ऐसा करके हम पूरी तैयारी कर रहे हैं।
लगातार बढ़ते CORONA संक्रमण को देखते हुए जहां रेड क्रॉस द्वारा मास्क का वितरण किया गया, तो वहीं दूसरी तरफ लोकसभा सांसद ने जनता से CORONA गाइडलाइन का पालन करने की अपील भी की। MP news के लिए तरुण जैमन की रिपोर्ट।